नमस्कार दोस्तों, Maratha Samrajya यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम देवगिरि के यादव Maratha Samrajya के बारे में जानकारी लेंगे। महाराष्ट्र का प्राचीन इतिहास भाग छह। क्षत्रिय मराठा यादव राजवंश। महाराष्ट्र पर जब कल्याणी के क्षत्रिय मराठा चालुक्य साम्राज्य का वर्चस्व था, तब यादव चालुक्य राजाओं के सामंत थे। कल्याणी के चालुक्य साम्राज्य के 217 वर्ष के शासनकाल के बाद, चालुक्य साम्राज्य की शक्ति कम होने के बाद, चालुक्य राजा सोमेश्वर चतुर्थ को यादव राजा भिल्लमदेव पंचम ने पराभूत किया और खुद को स्वतंत्र घोषित करके ईस्वी 1190 में देवगिरि को अपनी राजधानी बनाकर महाराष्ट्र और उसके आसपास के प्रदेशों पर यादव साम्राज्य को स्थापित किया। देवगिरि आज के महाराष्ट्र के छत्रपति संभाजी नगर जिले के पास स्थित किला है। यादव साम्राज्य नर्मदा नदी से लेकर तुंगभद्रा नदी तक फैला हुआ एक विशाल साम्राज्य था। यादव साम्राज्य का कार्यकाल ईस्वी 1190 से लेकर ईस्वी 1317 तक था, यानी लगभग 127 वर्ष यादव राजाओं ने महाराष्ट्र, कर्नाटक और उसके आसपास के प्रदेशों पर शासन किया। देवगिरि के यादवों की राजभाषा मराठी और संस्कृत थी। देवगिरि के यादव भगवान श्री कृष्ण जी के सीधे वंशज थे। इसका प्रमाण हमें यादवों के शिलालेखों से और हेमाद्री पंडित लिखित राजप्रशस्ति इस ग्रंथ से मिलता है। हेमाद्री पंडित रामचंद्र यादव का प्रधान था। उसने ईस्वी 1260 में राज्य प्रशस्ति यह ग्रंथ लिखा। यादव साम्राज्य के कालखंड में जिन मंदिरों का निर्माण हुआ उसे हेमाडपंथी महाराष्ट्री शैली के मंदिर कहा जाता है। मंदिर निर्माण की यह शैली पहले से ही थी, बाद में हेमाद्री पंडित ने खुद का नाम इस शैली को दिया। हेमाद्री पंडित ने राजप्रशस्ति में यादव मराठा राजवंश की संपूर्ण वंशावली दी है, जिसके दो विभाग किए हैं। पहले विभाग में श्रीमन्नारायण, ब्रह्मदेव, अत्रि ऋषि से लेकर भगवान श्री कृष्ण जी तक की वंशावली दी गई है और दूसरे विभाग में भगवान श्री कृष्ण से लेकर देवगिरि के यादवों तक की यानी रामचंद्र यादव तक की वंशावली दी है। यह वंशावली बहुत बड़ी है, इसमें से कुछ महत्वपूर्ण राजाओं के नाम आगे देते हैं। दृढप्रहार, सेउनचंद्र प्रथम, राजगोविंद, धाडियप्पा, भिल्लमदेव पंचम, वेसुगी प्रथम, जैत्रपाल प्रथम, सिंघनदेव द्वितीय, कृष्णदेव, महादेव, रामदेव, शंकरदेव। मथुरा से सारे यादव भगवान श्री कृष्ण जी के साथ द्वारका आए।
और बाद में जब द्वारका समुंदर के पानी में डूब गई, तब बचे हुए यादव महाराष्ट्र के नासिक में आए। तब दृढ़ प्रहार यादव ने नासिक के चंद्रादित्यपुर को अपनी राजधानी बनाया। इन्हीं दृढ़ प्रहार को देवगिरी के यादवों का मूल पुरुष भी माना जाता है। चंद्रादित्यपुर यानी आज के नासिक का चांदवड़गा। बाद में सेउनचंद्र प्रथम ने ईस्वी 860 में राजधानी को चंद्रादित्यपुर से नासिक के श्रीनगर में स्थलांतरित किया। श्रीनगर यानी आज के नासिक का सिन्नरगा। राजा सेउनचंद्र के नाम से ही इस क्षेत्र को सेउनदेश भी कहा जाता था। राजा राजगोविंद यादव ने राजधानी श्रीनगर में भगवान महादेव के भव्य मंदिर का निर्माण करवाया, जिसे गोंदेश्वर महादेव के नाम से जाना जाता है। यह मंदिर शैव पंचायतन है, बीच में मुख्य महादेव का मंदिर और चारों दिशाओं में भगवान श्री विष्णु, भगवान सूर्यदेव, भगवान श्री गणेश और माता भगवती का मंदिर है। यह मंदिर आज भी नासिक के सिन्नर में है और सिन्नर की शान बढ़ा रहा है। उसके बाद धाडियप्पा गद्दी पर आया, उसके बाद भिल्लमदेव पंचम गद्दी पर आया। भिल्लमदेव पंचम यह यादव मराठा राजवंश का सबसे प्रतापी राजा था। इसने 1185 में राजधानी को नासिक के श्रीनगर से देवगिरी में स्थलांतरित किया। वहां पर देवगिरी के भव्य किले का निर्माण करवाया। राजा भिल्लमदेव पंचम ने चालुक्य राजाओं के वर्चस्व को नकार कर चालुक्य राजा सोमेश्वर चतुर्थ का पराभव करके खुद को स्वतंत्र करके देवगिरी को अपनी मुख्य राजधानी बनाकर महाराष्ट्र पर यादव साम्राज्य स्थापित किया। भिल्लमदेव पंचम के बाद वेसुगी प्रथम गद्दी पर आया। उसके बाद जैत्रपाल प्रथम गद्दी पर आया। इसने यादव साम्राज्य का विस्तार किया। उसके बाद सिंघनदेव द्वितीय ने राज्य संभाला। इसने शिखर शिंगनापुर के महादेव मंदिर का निर्माण किया। इसी के नाम से उस गांव का नाम सिंघनापुर हुआ। बाद में उसका अपभ्रंश शिंगनापुर हो गया। उसके बाद कृष्णदेव गद्दी पर आया। उसके बाद महादेव गद्दी पर आया। उसके बाद रामदेव गद्दी पर आया। इसी को रामचंद्र यादव भी कहा जाता है। रामचंद्र यादव के समय में ही देवगिरी पर विदेशी इस्लामिक आक्रांता अलाउद्दीन खिलजी का आक्रमण हुआ और उसने धोखे से रामचंद्र यादव को हरा दिया। उस समय महादेव आधे से ज्यादा सेना लेकर दक्षिण दिग्विजय करने गया था। इसका ही फायदा अलाउद्दीन खिलजी ने उठाया और धोखे से देवगिरी पर कब्जा कर लिया। खिलजी के बाद रामचंद्र यादव के दामाद हरिपाल देव ने देवगिरी को स्वतंत्र करने का प्रयास किया, लेकिन उसमें वह यशस्वी रहा।
उनको मुसलमानों ने पकड़ लिया और इस्लाम कबूल करने के लिए कहा, लेकिन उन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया और अपना हिंदू धर्म नहीं छोड़ा। इसलिए उनकी चमड़ी निकालकर उनको उबलते हुए तेल में डाल दिया गया और उनका सिर काट के देवगिरी के प्रवेश द्वार पर लटकाया गया। बाद में बचे हुए यादवों को देवगिरी छोड़कर भागना पड़ा और वह सब महाराष्ट्र के विदर्भ प्रांत में आज के बुल्ढाना जिले में जाकर बस गए। वहां पर उनका अपभ्रंश यादव से जाधव हुआ। रामचंद्र यादव के पुत्र शंकर देव, गोविंद देव, ठाकुरजी, भूकन देव, भूतजी, अचलोजी, विठ्ठल देव, लखुजीराजे जाधव ईस्वी 1550 में रामचंद्र यादव के आठवीं पीढ़ी में लखुजीराजे जाधव का जन्म हुआ, जो कि छत्रपति शिवाजी महाराज जी की माता जिजामाता के पिताजी थे। यूपी बिहार के अहिर देवगिरि के यादवों को अहिर जाति का घोषित कर रहे हैं, लेकिन देवगिरि के यादवों का यूपी बिहार के अहिरों से कोई संबंध नहीं है। देवगिरि के यादव यदुवंशी क्षत्रिय मराठा थे। उनकी राजभाषा मराठी थी। उनके शिलालेख में वह खुद को यदुवंशी क्षत्रिय मराठा कहते हैं। राजप्रशस्ति में भी हेमाद्री पंडित देवगिरि के यादवों को यदुवंशी क्षत्रिय मराठा ही कहते हैं। देवगिरि के यादवों के सीधे वंशज लखुजीराजे जाधवराव यह भी यदुवंशी क्षत्रिय मराठा ही थे। लखुजीराजे जाधव के वंशज जो आज महाराष्ट्र के बुल्ढाना में हैं, उनकी चार शाखाएं हैं, वह भी यदुवंशी क्षत्रिय मराठा ही है। पहली बात तो यह समझनी चाहिए कि यादव कोई जाति नहीं, क्षत्रियों का कुल है। यादव यह चंद्रवंशी क्षत्रियों का सबसे बड़ा कुल है, जिस कुल में भगवान श्री विष्णु जी ने भगवान श्री कृष्ण जी के रूप में अवतार लिया और यदु राजा के वंशज होने के कारण इस कुल को यादव कहने लगे और उसका अपभ्रंश जाधव हुआ। इस वजह से देवगिरि के यादव यदुवंशी क्षत्रिय मराठा ही थे। छियानवे क्षत्रिय कुल मिलकर क्षत्रिय मराठा जाति बनी है, जिसमें यादव यानी जाधव कुल सबसे महत्वपूर्ण है। देवगिरि के यादवों का गोत्र अत्रि था। आज के क्षत्रिय मराठों के छियानवे कुल में से यादव और जाधव कुल के लोग देवगिरि के यादवों के वंशज हैं। जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। जय शिवराय, जय महाराष्ट्र।